हेलो पैरेंट्स वेलकम टो अर्केस्टिक आज हम देखेंगे क्लास फॉर्स्ट का इवियस का स्टिलैवस इससे आपको काफी हेल्प मिलेगी ठीक है फॉर्स चाप्टर है अबाउट माइसेल्फ अबाउट माइसेल्फ में बच्चे को खुद के बारे में सिखाया जाता है मतलब वो कौन है उनका नाम क्या है उनकी एज क्या है उनका एड्रेस और उन्हें क्या पसंद है और क्या ना पसंद है ये सारी चीज़े उन्हें इस चाप्टर में सिखाया जाती है Then है my family, my family में उन्हें types of family सिखाए जाती है, जैसे कि family के दो type होते है, एक joint family और एक nuclear family, साथी साथ family में रहने से क्या benefits होते है, वो उन्हें सिखाए जाते है, इससे family की importance उन्हें पता चलती है, उसके बाद है festivals, festivals में बच्चों को types of festivals सिखाए जाते है, जैसे कि holy, besakhi, onam, ramnomi, इस तरह से सारे festival उन्हें सिखाए जाते हैं, और उन्हें हम क्यों celebrate करते हैं, और कैसे celebrate करना है, यह सब उन्हें सिखाए जाता है, then है my body, my body में उन्हें body parts सिखाए जाते हैं, और साथी साथ functions of the body parts भी सिखाए जाते हैं, उसके बाद है sense organ, sense organ में उन्हें five sense organ जैसे कि eyes, ears, nose, tongue, skin, यह सारे बच्चे को सिखाए जाते हैं, और उन sense organ का, क्या use है, वो उन्हें सिखाए जाता है, जैसे कि nose, nose का smell, tongue, tongue का taste, eyes, see, यहाने देखना, ears, hear, यहाने सुनना, यह सब उन्हें सिखाए जाता है, उसके बाद है animal around us, animal हमारे आसपास कौन से animal है, वो सारी चीज़े उन्हें सिखाए जाती है, जैसे कि domestic animal, उनके cries, उनके sound सिखाए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे cow, cow का moose, dog, bark, horse, name, इस तरह से उन्हें सिखाया जाता है, उसके बाद है home soft animal, home soft animal में उन्हें animals कहां रहते हैं, उनका घर कहां हैं, वो सिखाया जाता है, जैसे कि यहाँ पे है cow, cow, shed, horse, horse, stable, dog, kennel, इस तरह से उन्हें सिखाया जाता है, नेक्स टॉपिक है, people who help us, helping people के बारे में उन्हें बताया जाता है, जैसे कि यहां पे है doctor, doctor, blacksmith, kobler, fireman, इन सारे people को उनको बताया जाता है, और साथी साथ वो क्या काम करते हैं, वो भी उन्हें समझाया जाता है, नेक्स टॉपिक है, food we eat, हमें खाना क्यों खाना है, उसे क्या होता है, मतलब protein मिलता है, calcium मिलता है, ताकत आती है, energy मिलती है, साथी साथ, पानी पीने से क्या benefit होते हैं, और types of meals, जैसे कि हमें morning में breakfast लेना है, afternoon में lunch लेना है, night में dinner लेना है, ये सारे चीज़े उन्हें सिखाया जाती है, then rooms in my house, types of room in house, हमारे घर पे कौन-कौन से rooms होते है वो सिखाया जाते है, जैसे कि bedroom, living room, bathroom, kitchen, ममी खाना कहां बनाती है, आप study कहां करते हो, study room, इस तरह से उन्हें बताया जाता है, उसके बाद है animals and insects, animals में domestic animal हो, wild animal, water animal, ये सारे animal उन्हें बताया जाते है, और साथी साथ उन्हें इंसेक्ट, इंसेक्ट जैसे कि हनी बी, spider, housefly, mosquito ये सारे उन्हें बताया जाते है, देन है vehicles, vehicles में उन्हें means of transport बताया जाते है, जैसे कि airways, aeroplane, helicopter, space shuttle, roadways बताया जाते है, railways बताया जाते है और waterways उन्हें बताया जाते है, ship and container ship इस तरह से, उसके बाद है parts of plant, parts of plant पे उन्हें प्लैंट के कौन कौन से part है वो बताया ज जैसे कि root है, fruit है, stem, leaf, flower, ये सारी चीज़े उन्हें बताया जाती है, तो आज हमने इस वीडियो में देखा, first class EBS का syllabus, आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like और share जरूर कीजिए, और अगर चैनल पे नए है तो subscribe जरूर कीजिए, thank you